ताला बनाई है एक वीडियो में शूट कर रहा हूं लोगों को दिखाने के लिए लेकिन अपना कारोबार को छोड़े नहीं है और ताला बनाने में लगे हुए है इन से कोई सीखे आकर यहां ताला खराब है तो इन से आकर बनवाए दिन्दार नंगर पजार जो गाजीपुर उत्तर प्रदेश में है हम भी जह रहा है अच्छा हम से जुआ है ताला का रिपेरिंग माश्टर है हम भी जा रहे थे ना नास्ते में तो हम से हम भी कहें कि वाकई में चाचा के से थोड़ा रूबरू हो बैठके थोड़ा इनकी कारिगरी को देखें क्योंकि एक कारिगर दूसरे कारिगरी को असानी से समझ सकता है कि कितनी मेहनत से उस चीज को तयार किया जाता है तर रहे हैं ना चाचा चाचा उमर कितने होगी आपकी अस्तिस उपर है पचासी का नव्य धर अच्छा अरे एक साल दूसर की कौन ही है और कितने सालों से ये काम कर रहे है अपना ये ताला बनने के काम उननी सो पचास क्या अच्छा अच्छा गजब अच्छा देखिए इधर के तरफ दिलधान अगर बजार आज हलाकी शुकरवार का दिन है इसलिए थोड़ा भीन बहुत कम है ने तो ये समली जी पूरी खच ये तो जी गजिवार का शुक का माश्चर है इदर दूर। इस वीडियो बना चासे अच्छा अच्छा करेंगा जिव द्न नगर केंदर काला की शुक हो ये सीुक है सिस्का मिष्टी जगष जगष हो कि इतने उमर में इनको अराम करने चाहिए लेकिन यह मेहनत कर रहे हैं काफी जदा अपने कमाना अपने खाना है ना चलिए चाचा बहुत अच्छी वाद है चाचा हाथ में हूनर है तो आप यह काम कर रहे हैं कि अच्छी किसी अच्छी कर रहे हैं कि अच्छी जदागी का अच्छी तो आपक बनवाएं इस चाहिए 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 लागा लें निए बनवाए है अखमें कहां आख बनवाए है जाना जानाई अच्छ यही बादा जो हनक्सर वाला किसमत वाया विए अपर प्रदेश पर देख किसमत अचारी कोज में चला गया खांगी किसमत किसमत उसको ले गई ना उसास में तो चाचा ये छोटी-छोटी थोड़िया यूज कर रहे हैं ना अच्छा जी चलिए अच्छी बात है जरूरत के उपरण को रखे हुए ना जाचा कभी अगर हमारे घर में जरूरत परेगी ना ताले की तो वह ताला आपके आहीं आहीं आएगा पनने के लिए फिर भी वह ताला आपके आहीं आएगा पनने के लिए हुँँ छली अच्छी बात संगर ससील रेक्ति अभी भी मोजूब है जैसे हम आप लोग को दिखाई इस वीडियो में चाचा कितने ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और ताले का रिपेरिंग का काम करते हैं खासकर अगर आप लोग दिल्दान अगर एडिये से हैं तो कोशिश करें कि जरूरत मंद लोगों के पास के ताले का रिपेर का काम ये जो भी हो उनों का काम दिचे ताकि लोगों का मनोगल बना रहे हैं